हाय स्टूडेंट, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि यूपी में जो पॉलिटेक्निक है उसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए कैसे भरेंगे। इस एग्जामिनेशन का फॉर्म भरने से इसका रिजल्ट आएगा और काउंसलिंग होता है, जिसके बेस पे जो यूपी में board of technical education UP Lucknow से एफिलिएशन जितने भी कॉलेज है उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि कैसे हम फॉर्म को फिल करेंगे। तो सबसे पहले हम क्रोम में गए और यहाँ पे सर्च करेंगे JEECUP, J double E C U P, jeecup dot N I C dot in इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। इसको सर्च करेंगे JEECUP dot admissions dot N I C dot in या JEECUP dot N I C dot in पे भी आपका ये आ जाएगा। इसके बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पर देखिए लिखा है online application form submission for JEECUP 2024, इसको क्लिक करेंगे। अब आप जो है एकदम फ्रेश फॉर्म भरने जा रहे हैं, तो सबसे नीचे देखो यहाँ पे दिया गया है फ्रेश कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, तो इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इसका जो इंस्ट्रक्शन है इसको आप पढ़ लेंगे। इसके बाद सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे लिखा है I agree, इस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे पूछा नेम, एक चीज ध्यान देंगे, यहाँ पे आप जो नाम लिखेंगे वो टेंथ की मार्कशीट में जो नाम है उसी को देखकर आप लिखेंगे, यानी जो आपका हाई स्कूल में नाम चल रहा है या जो जिस नाम से आपका एडमिशन हुआ है, जो आपका नाम है उसी से आप इसको फॉर्म को फिल करेंगे। और यहाँ पर आधार कार्ड में जो आपका नाम है वो टेंथ के मार्कशीट से मैच करना चाहिए। मान लीजिए कुछ बच्चों ने अभी टेंथ नहीं किया है, इस साल अपीयरिंग में है, तो वो पता कर लेंगे कि आपने नाम क्या लिखा हुआ है, फॉर्म में क्या फिल किया हुआ है, और वो नाम आपके आधार कार्ड से मैच करना चाहिए। यदि मैच नहीं कर रहा है तो जो आपका आधार कार्ड है उसको आप करेक्शन करा लेंगे और जो आपके हाई स्कूल में नाम है बिल्कुल वही सेम नाम यहाँ पे आधार कार्ड में अपडेट करा लेंगे। तो चलिए फिल करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले नेम मान लीजिए हम नाम लिख देते हैं मंजीत कुमार यादव, फादर नेम लिख देंगे। बिल्कुल हाई स्कूल के मार्कशीट को देख के आपको फॉर्म फिल करना है। मदर नेम फिल करेंगे, यानी नेम हो गया, फादर नेम हो गया, मदर नेम हो गया, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आप फिल करेंगे।
जेंडर पे सेलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल जो भी आप होंगे उसको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर यस का क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर, बिना आधार नंबर डाले आप फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। जो भी आपका आधार नंबर है उसे फिल करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड में आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ या जेंडर, इन तीनों में कोई भी चेंजिंग है तो आपका ये फॉर्म फिल होगा ही नहीं, क्योंकि आगे वेरीफाई करता है। यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करेंगे, फिर ईमेल आईडी आपका, एक पासवर्ड बनाएंगे। पासवर्ड ध्यान देंगे, जब पासवर्ड बनाएंगे तो यहाँ पर आपका एक लेटर जो है कैपिटल होना चाहिए, कुछ लेटर स्मॉल होने चाहिए, कुछ, अ, स्पेशल कैरेक्टर भी आपको यूज करने हैं, तभी आपका एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको बनाना है। नॉर्मली पासवर्ड आपका नहीं बनेगा, एकदम स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है आपको। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड करेंगे। यहाँ पर सिक्योरिटी पिन वेरिफिकेशन डालेंगे और सबमिट कर देंगे। Do you wish to submit, yes पे क्लिक करेंगे। अब एक बार आप अपना जो है जो भी डिटेल आपने फिल किया इसको चेक कर लेंगे कि कोई गलत तो नहीं है। यदि सब कुछ सही है तो यहाँ पे वेरीफाई कर देंगे आप इसे। Your Aadhaar has been verified successfully. यदि आपका आधार कार्ड में डिटेल अलग होता तो यहाँ पे वेरीफाई ना होता। उसके बाद सबमिट एंड नेक्स्ट करेंगे यहाँ से। यहाँ पर आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को लिखेंगे। उसके बाद आपके जो आपने जो ईमेल आईडी डाला हुआ है उस ईमेल आईडी पर भी आपके एक ओटीपी गया हुआ है, उस ओटीपी को डाल के यहाँ वेरीफाई करना होगा। सिक्योरिटी पिन, पिन जो है आपका उसको फिल करेंगे यहाँ पे। वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देंगे।
तो ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म का जो पहला स्टेप था वो आपका कंप्लीट हो गया। अब हम सेकंड स्टेप पे चलेंगे, यानी एप्लीकेशन फॉर्म पे चलेंगे। तो नीचे एप्लीकेशन फॉर्म में देखिए एप्लीकेशन नंबर भी आपका आ गया। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म क्लिक करेंगे। यहाँ पर फादर नेम लिख के आया हुआ है, मदर नेम भी लिख के है क्योंकि हमने पहले लिख लिया था। राष्ट्रीयता में इंडियन आप डालेंगे। स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी आप जिस भी स्टेट के होंगे वो स्टेट के जाए। यदि आप यूपी के हैं तो डोमिसाइल ऑफ यूपी पे क्लिक करेंगे। यदि आप यूपी के अदर स्टेट से हैं तो अदर देन यूपी यानी अदर देन उत्तर प्रदेश पे क्लिक करेंगे। तो आप डोमिसाइल ऑफ यूपी, चलिए हम मान लेते हैं कि हम यूपी के हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दिया हमने। कैटेगरी को बहुत ध्यानपूर्वक आपको यहाँ फिल करना है। यहाँ पे कैटेगरी जो है आपका वो जनरल है, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है। तो जो भी आपकी कैटेगरी है उसको आप फिल करेंगे। तो चलिए जैसे हम ओबीसी हैं, ओबीसी पे क्लिक कर दिए। Select any one sub category from the list, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर यदि आप किसी के एप्लीकेबल है तो उसको आप क्लिक करेंगे, नहीं है तो नॉट अप्लीकेबल कर देंगे। उसके बाद आर यू कलर ब्लाइंड, क्या आपका जो रंग है अंधता से ग्रसित है, तो यह अगर है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। प्लेस ऑफ रेजिडेंस, क्या आप ग्रामीण क्षेत्र से या शहरी क्षेत्र से हैं? शहरी क्षेत्र से हैं तो अर्बन पे क्लिक करेंगे। ग्रामीण क्षेत्र से हैं, गांव क्षेत्र से यदि आप हैं, देहात से हैं तो रूरल पे क्लिक करेंगे। Are you belong to minority, minority का मतलब ये यहाँ पर जैसे मान लीजिए मुस्लिम समुदाय के जो लोग हैं वो माइनॉरिटी में आते हैं, बाकी जो है सभी माइनॉरिटी में नहीं आते हैं। तो जैसे हम मान लीजिए ओबीसी हैं और कास्ट हमारी अलग है, माइनॉरिटी में हम नहीं आते हैं, तो यहाँ पर हम नो कर देंगे और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। Do you wish to save, yes. अब यहाँ पर ध्यान देना है आपको, आप जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन उस पर आप चेक कर लेंगे कि आप किस ग्रुप का फॉर्म फिल करने जा रहे हैं या जो आपकी एलिजिबिलिटी है, आप जिस भी ग्रुप का फॉर्म फिल करना चाह रहे हैं, जो भी कोर्स करना चाह रहे हैं, आप वहां से देख लेंगे। उसका वीडियो मैं अलग से आप बना दूंगा, तो वहां पर आप देख लेंगे कि जैसे यहाँ पे तीन ग्रुप है, ग्रुप ए है, ग्रुप बी से के तक है, group E one E two है। तो जो भी आपके कोर्स का ग्रुप है उसको आप फॉर्म को वहां से देख के फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक से अधिक ग्रुप का भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। जैसे आप एक ग्रुप का भरना है तो ए का भी भर लीजिए, बी का भरना चाहे या बी से के के बीच में जो भी भरना चाहे उसका भी कर सकते हैं, ई वन ई टू का भी भरना चाहे तो इसको भी भर सकते हैं। वैसे मैं जानकारी के लिए आपको बता दूं, यदि आप थ्री वर्षीय डिप्लोमा करना चाहते हैं, civil, mechanical, electrical, electronics, computer science जो ब्रांच है, तो इसके लिए आप ग्रुप ए का फॉर्म फिल करेंगे ए पे।
ठीक है, यानी तीन साल का डिप्लोमा आप करना चाहते हैं तो ग्रुप ए से करेंगे। यदि आप दो वर्षीय वाला करना चाहते हैं के ग्रुप से, जो सेकेंड ईयर में सीधा एडमिशन होता है, तो आप के ग्रुप में फिल करेंगे। यदि आप डी फार्मा का भरना चाहते हैं तो जो ई वन ई टू है उसको फिल करेंगे। तो इसका हमने अलग से वहां से आप नोटिफिकेशन देख लेंगे, वहां से मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद आप यहाँ पे करेंगे सेव एंड नेक्स्ट। एक चीज ध्यान देना, जो भी ग्रुप का है पर ग्रुप थ्री हंड्रेड रुपीज चार्ज लगता चला जाएगा। ओबीसी जनरल वालों के लिए तीन सौ रुपये है, बाकी एस सी एस टी के लिए दो सौ रुपये पर ग्रुप फॉर्म है। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद अब यहाँ पे पासिंग स्टेटस आपको फिल करना है, तो जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स आपके, यदि आप टेंथ पास हैं या इलेवेंथ में या ट्वेल्थ में, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स आप उसको फिल करेंगे। मान लीजिए आप जो है टेंथ पास नहीं किए हैं, इस साल टेंथ में हैं, तो क्या फिल करेंगे? पासिंग स्टेटस में आप लिखेंगे अपीयरिंग, क्योंकि आपने पास नहीं किया है, अभी आप फॉर्म को फिल करेंगे। यदि आप टेंथ पास कर चुके हो तो यहाँ पे पास पे क्लिक करेंगे। तो चलिए अभी हमने पास जैसे नहीं किया है तो अपीयरिंग पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर है पासिंग ईयर, किस ईयर में आप पासिंग होंगे, तो हमने अपीयरिंग डाला हुआ है तो दो हज़ार चौबीस दिखा रहा है। यदि आप पास करते तो जिस भी ईयर में आप पास हुए होते वो लिख के आ जाता, वहां पे आप क्लिक कर लेते तो दो हज़ार चौबीस में पास हो जाएंगे हम। यहाँ पे रोल नंबर डालने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि अभी आप अपीयरिंग में हैं और आपको रोल नंबर नहीं पता है। यदि आप पास होते तो यहाँ पे रोल नंबर डालते। उसके बाद यहाँ बोर्ड का नाम आता है, तो जिस भी बोर्ड से आप कर रहे हैं उस बोर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मान लीजिए हम यूपी बोर्ड से आ, मैंने हाई स्कूल कर रहा हूं मैं, तो यहाँ पे क्लिक करूंगा। स्ट्रीम कोर्स कौन सा है आपका, टेंथ पे क्लिक करेंगे। रिजल्ट मोड आगे हमें कुछ फिल करने की आवश्यकता नहीं क्योंकि अभी हमारा रिजल्ट नहीं आया हुआ है। यदि आप टेंथ पास कर लिए होते तो जो आपका मार्क्स होता वो सब यहाँ पे फिल करना होता। उसमें आप मैक्सिमम मार्क्स कितने का है, कितना ऑब्टेन, कितना प्राप्त किए हैं आप वो फिल करते हैं, परसेंटेज लिखते हैं यहाँ पर, और फिर सेव एंड नेक्स्ट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस फिल करना है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस है और परमानेंट एड्रेस है, तो यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। अपना एड्रेस फिल करेंगे आप यहाँ पे, country India, state Uttar Pradesh, डिस्ट्रिक्ट में आप जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा उसको डाल देंगे। जैसे मान लीजिए मेरा डिस्ट्रिक्ट प्रयागराज है तो हम प्रयागराज डाल देंगे। यहाँ पे पिन कोड अपना डालेंगे और सेम एज करस्पॉन्डेंस एड्रेस, दोनों एड्रेस यदि अलग अलग है तो अलग अलग फिल करेंगे, सेम है तो यहीं पे क्लिक कर देंगे, सेम हो जाएगा और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद आता है आपका एग्जामिनेशन सिटी। चार एग्जामिनेशन सिटी है, तो आपके नज़दीकी में जो भी शहर है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले मान लीजिए जैसे मैं प्रयागराज से हूँ तो हमारे सबसे पास में जो शहर है वो प्रयागराज है, तो हमने प्रयागराज को सिलेक्ट किया। जो दूसरा शहर है हमारा पास में मिर्जापुर है तो मिर्जापुर हम देख लेंगे, उसको सेलेक्ट कर लिया। तीसरा डिस्ट्रिक्ट हमारे पास में देखा जाए तो फतेहपुर है, फतेहपुर हमने सेलेक्ट कर लिया। चौथा डिस्ट्रिक्ट भदोही डिस्ट्रिक्ट है, भदोही नाम नहीं आ रहा है, और चलिए कानपुर कर देता हूँ, कानपुर ले लिया और यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए फोटोग्राफ और सिग्नेचर, ये दो चीज अपलोड करना है। इसमें विशेष बात आपको ध्यान ये देनी है कि यहाँ पे जो मिनिमम साइज है वो पंद्रह के बी, मैक्सिमम साइज दो सौ के बी है, चाहे वो फोटो हो चाहे वो सिग्नेचर हो। तो फोटो आप रिसाइज करके, फोटो साइन दोनों को रिसाइज करके आप पहले से बना लेंगे, उसके बाद यहाँ पे सिर्फ अपलोड करना होगा। साइज की भी मैं आपको बता दूं तो जो फोटो की साइज है वो साढ़े तीन सेंटीमीटर बाई साढ़े चार सेंटीमीटर का फोटो है। जो सिग्नेचर है वो साढ़े तीन सेंटीमीटर बाई डेढ़ सेंटीमीटर का सिग्नेचर है। इसको आप बना लेंगे पहले से। हमने पहले से बना के डेस्कटॉप पे रख लिया है तो वहां से हम ले लेंगे। तो फोटो के नाम पे हमने एक फोल्डर यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ से हम फोटो ले लेंगे। फोटो ध्यान देना कि ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल सीधा होना चाहिए, दोनों कान आपके दिखाई देने चाहिए। यहाँ पर तो हमें एक सैंपल के लिए एक नॉर्मली फोटो वैसे ही मैंने लगा दिया, बट आप जो भी फोटो लगाएंगे पासपोर्ट साइज का होगा और एकदम सीधा फोटो होना चाहिए। सिग्नेचर को भी सिलेक्ट कर लेंगे। साइन जैसा आप करते हैं बिल्कुल वैसा ही करना है, क्योंकि आगे आपको एडमिट कार्ड पे वैसे ही आएगा और आगे तक काउंसलिंग में एडमिशन में हर जगह आपको ऐसा ही सिग्नेचर करना है। सबमिट एंड प्रीव्यू करेंगे उसके बाद तो यहाँ से देखिए हमारे फोटो का साइज बिल्कुल सही था, तो सेल्फ वेरीफाइड कर देंगे। सिग्नेचर भी आ गया, सेल्फ वेरीफाइड कर देंगे। ध्यान देना ये जो मैंने फोटो सिर्फ आपको बताने के लिए ऐसा लगाया हुआ है, जो आप फोटो लगाएंगे इस तरीके का फोटो नहीं लगाएंगे, बिल्कुल सीधा स्ट्रेट होना चाहिए, पासपोर्ट साइज रहेगा, स्ट्रेट होना चाहिए, दोनों तरफ के कान दिखने चाहिए, एकदम सीधा होना चाहिए फ्रंट में। उसके बाद सेव फाइनली एंड नेक्स्ट कर देंगे।
अब यहाँ से देखिए हमारा फॉर्म पूरा कंप्लीट हो गया, एकदम फिल हो गया। ये पूरा फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं। यदि आपने देख लिया कि सारा फॉर्म हमारा एकदम ओके है, करेक्ट है, तो यहाँ पर आप डिक्लेरेशन में यस का क्लिक करेंगे और सेव एंड फाइनल सबमिट कर देंगे। ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे, देखिए सारे स्टेप हमारे कंप्लीट हो गए हैं, सिर्फ लास्ट स्टेप बचा हुआ है पे रजिस्ट्रेशन का। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन का फीस पेमेंट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऑनलाइन पेमेंट मोड, इस पर क्लिक करेंगे और पे फीस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर एस बी आई का जो है आपका, इस पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड फॉर पेमेंट। यहाँ पर आप debit card, credit card, internet banking, UPI, NEFT और एसबीआई ब्रांच में जाके भी आप चलान से भी पेमेंट कर सकते हैं। इतने मोड से आपको पेमेंट करना है। अब मान लीजिए यहाँ पे सबसे अच्छी सुविधा है जो यूपीआई है, आजकल सब लोग यूपीआई यूज करते हैं। तो यूपीआई पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ इंटर यूपीआई आईडी और यूपीआई क्यूआर दो है। यूपीआई आईडी से करेंगे तो पहले वाले पे क्लिक करेंगे और क्यूआर कोड से करेंगे तो यहाँ सेकंड वाले पे क्लिक करेंगे, उसके बाद पे नाउ करेंगे। आपके पास एक क्यूआर कोड आ गया और अपने पेटीएम, फोन पे या गूगल पे से इस क्यूआर कोड पर आप पेमेंट करेंगे। तीन सौ रुपए का ट्रांजैक्शन होगा यहाँ पर, क्योंकि आप ओबीसी या जनरल हैं तो तीन सौ लगेगा, एससी एसटी है तो दो सौ रुपए लगेगा। ठीक है, जैसे ही पेमेंट हो जाएगा तो लास्ट में कंफर्मेशन पेज आप डाउनलोड कर लेंगे और इसी के साथ आपका ये फॉर्म एकदम कंप्लीट होगा। कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में अपना मैं पूरा डिटेल आपको दे दे रहा हूँ।